स्वागत है दोस्तों आपके अपने चैनल ऑन स्टडी क्लास पर। जैसा कि आप लोग एक सीरीज देख रहे हैं जिसमें एनसीईआरटी का जो है बुक आप लोग पढ़ रहे हैं, जिसमें आप लोगों ने ये तो बुक आप लोगों का बीसीबीटी है क्योंकि दोनों एकदम इक्वल है, परंतु इसमें थोड़ा समझाने का तरीका अच्छा है और बिहार के जो भी एग्ज़ाम है उसके लिए बहुत ही हेल्पफुल है। सो यहाँ पर हम लोगों ने स्टार्ट किए हैं, तो इसमें आप लोग नदी के बारे में पढ़ चुके हैं, कुछ प्रमुख नदी अगर आप लोग नहीं देखे हैं तो उस वीडियो को जा कर के देख सकते हैं। आज हम लोग जानेंगे एक जो है निर्माण की दृष्टि से झीलों के निम्नलिखित प्रकार, यानी कि कुछ प्रकार है उसके बारे में जानेंगे। आपको एग्जाम्पल जो है बहुत अच्छा से ध्यान में रखना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला है धस धनसान घाटी झील। देखिए नाम से यहाँ पर क्लियर होगा, इसलिए आपको नाम को ध्यान में रखना है। अब देखिए इसके साथ साथ अगर आप ये भी समझ जाते हैं कि अगर इसके वायुमंडलीय को कि कहाँ का कैसा मानसून है क्या है, उस हिसाब से अगर इसको समझ लेते हैं तो उसका जो है एलिमिनेट करने में आपको बहुत आसानी होगी। तो चलिए धनसान घाटी में जब जल जमाव होता है तब इस प्रकार झील बन जाता है धसान, ठीक है। अफ्रीका में इस प्रकार के झील की संख्या अधिक है। विक्टोरिया, रुडोल्फ, न्यासा इसके उदाहरण है, यानी कि ये सब झील जो है कहाँ पर है? अफ्रीका में। भारत में तिलाया बांध द्वारा धसान घाटी में कृत्रिम झील बनाया गया है। अगर भारत में ऐसा झील है तो वह है कौन? तिलाया बांध द्वारा धसान घाटी में कृत्रिम झील, ठीक, और उसमें भी बनाया गया हुआ है, प्राकृतिक नहीं है। अगला जो पॉइंट आपको है वह है गोखुर झील। गोखुर मतलब गो गाय का खुर। तो इस तरह के कैसे झील होते हैं तो देखते हैं नदियों में जब अवसाद की मात्रा बढ़ जाती है या भूमि की ढाल कम हो जाती है तब उसके मार्ग में विसर्पण पैदा होने लगती है। अंततः विसर्पित विसर्पित का विसर्पित ये जो है भाग है, विसर्पित भाग कटकर मुख्य धारा से अलग हो जाती है, जिसका आकार गाय के खुर के समान होता है, इसलिए इसे क्या कहते हैं? गोखुर या परित्यक्त झील भी कहते हैं। उत्तरी बिहार में इस प्रकार के झील जो है पाए जाते हैं। बेतिया का सराया मान या बेगूसराय का काबर झील इसके उदाहरण है। तो ये सब आपको ये भी ध्यान में रखना है कि बेगूसराय में काबर झील है, ठीक है ना, बेतिया में सराया मान है, ठीक है ना, ये भी ध्यान में रखना है कि ये बिहार में है। क्लियर।
अगला है क्रेटर झील। जब ज्वालामुखी के क्रेटर से राख और लावा का आना बंद हो जाता है तब क्रेटर में वर्षा का जल जमाव होकर झील में परिणत हो जाता है। तो बोलिविया का टिटिकाका टिटिकाका और टर्की का बॉन झील इसके उदाहरण है। तो आपको बोलिविया का टिटिकाका झील को भी रखना है याद कि टिटिकाका झील कहाँ है, तो बोलिविया में है। टर्की का बॉन झील मतलब बॉन झील कहाँ है, तो टर्की में है। और भारत में लोनार झील, भारत में लोनार झील इसी प्रकार का निर्मित है, क्रेटर झील से, यानी कि ज्वालामुखी से बनता है ये। लैगून झील कौन होते हैं, तो उसके बारे में देखें तो लैगून झील स्पीड तथा रोधिका के द्वारा समुद्र तट तटीय प्रदेश में जब समुद्र जल समुद्र से अलग कर दिए जाते हैं, यानी कि समुद्र का जल है किसी कारणवश वो अलग हो जाते हैं, तब ऐसे झील लैगून झील कहलाते हैं। लैगून का उदाहरण अगर देखा जाए तो भारत स्थित चिल्का का चिल्का एवं पुलिकट झील इसी का उदाहरण है। पूछ सकता है कि लगून झील इनमें से कौन है, ठीक है ना, तो आपको ध्यान में रखना है चिल्का एवं पुलिकट झील। अगला है आपका अवरोधक झील, यानी कि अवरोध करेगा। कभी-कभी पर्वतीय प्रदेशों में भूस्खलन के कारण चट्टानें गिरकर नदियों के प्रवाह को रोक देती है, तो इससे भी झील बन जाते हैं, इसे अवरोधक झील कहते हैं, ठीक है। अगला जो है वह है हिमानी झील। हिमालय क्षेत्र में हिमानी द्वारा निर्मित झीलों में नैनीताल, भीमताल, सातताल आदि सुंदर उदाहरण है। तो हिमानी झील का एग्जाम्पल देख लिए। भूगर्भीय क्रिया से निर्मित झील, जम्मू कश्मीर में वुलर झील मीठे पानी की भारत की सबसे बड़ी झील है। तो अगर भारत की सबसे बड़ी झील मीठे पानी के पूछा जाए तो कौन सा झील है? वुलर झील। जल विद्युत पैदा करने के लिए नदियों पर बांध लगाए जाने से भी झील का निर्माण हुआ है, जैसे भाखड़ा नंगल परियोजना के विकास से गोविंद सागर झील, अगर भाखड़ा नंगल परियोजना पर है तो गोविंद सागर झील पर है, ठीक है, निर्माण हुआ है। लोकतक एवं बरियानी जैसे कई मीठे पानी के झील के साथ साथ राजस्थान का लवण युक्त सांबर झील, यानी कि राजस्थान का जो खारा झील जो है, खारे पानी का झील, वो सांबर झील इसी प्रकार के झील है। तो यहाँ पर यहाँ तक ही ध्यान में रखना है। तो आगे के जो वीडियो में होगा इसकी आगे की जो भी इम्पोर्टेंट लगेगा वो आप लोगों को बताया जाएगा, और इसका जो भी ऑब्जेक्टिव जो सीरीज चलता है उसमें इसमें से जो भी ऑब्जेक्टिव निकलने वाले होते हैं उसका एक अलग से सीरीज चलता है। आप लोग अगर चैनल पर नए हैं तो इससे जुड़ जाइए ताकि दोनों जो है इसको समझ करके ऑब्जेक्टिव याद कीजिएगा तो आपको काफ़ी लंबे समय तक याद रहेगा। तो फिर मिलेंगे आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप लोग अच्छे से पढ़ाई कीजिए। Thank you for watching.